अगर आपकी बीबी या गल्फरेंड चाहती है कि आपका हतियार मोटा हो लंबा हो ताकि घुसाने पर उसकी चीखे निकल जाए तो चिंता मत करो इस औसधी का इस्तमाल करो 100% गारांटी है सिर्फ साथ दिनों तक सही तरीके से इस्तमाल कर लोगे तो आपका लिंग 11-12 इंच लंबा 3-4 इंच मोटा लोहे से भी ज़्यादा कड़क मजबूत हो जाएगा डालते ही चिलाने लगेगी चार बच्चों की माँ अगर चार बच्चों के माँ के भी अंदर घुसाओगे तो वह भी चिलाने लगेगी इतना मोटा लंबा हो जाएगा आपका लिंग विरे को मखन जैसा गाड़ा बना देगा ये आयुरुवेदिक शुक्रा प्लस पाउडर घंटों तक संभू करने के लिए इस ओशधी का जरूर इस्तेमाल करें खरीदने के लिए दिये गे नमबर पर आप अभी कोल करें जिन पुर्षों का ओजार छूटा है उनकी बीवी लंबा ओजार पसंद करती है तो आप इस ओशधी को लगाकर अपने ओजार को लंबा और मोटा कर सकते हैं इस ओशधी को दिये गे नमबर पर कोल करके अभी खरीदने के लिए दिये गे नमबर पर आप अभी कोल करें तो चलिए जाने इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली बीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो आपको पता ही है आजकल की औरिते हों या लड़कियां उनको लंबे और मोटे हतियार की जरूरत पड़ती है उनको लगता है कि जब मोटा लंबा घुसेगा तभी उनकी चीखे निकलेगी और यही बात सच है जिनका लिंग छोटा है पतला है तेरा है कम जोर है उनकी किसी और मर्द से ठोकाई का मजा लेती है और वह कुछ भी नहीं कर पाते तो अगर आपका लिंग छोटा है पतला है तेड़ा है कमजोर है बहुत ही जल्दी बीरी जड़ जाता है तो आपको इस औसधी का इस्तमाल करना चाहिए इस औसधी को तयार करने के लिए आपको 100 ग्राम की मातरा में अरंडी का तेल चाहिए 50 ग्राम की मातरा में आपको चाहिए मेथी का पाउडर और आपको 50 ग्राम की मातरा में छीली हुई पीसी हुई लहसून का पेस्ट आपको लहसून का पेश्ट लेना है और आपको लेना है मेथी का चूण दोनों अरंडी के तेल में मिला करके धीमी आच में पकाना है तब तक पकाना है जब तक की लहसून और मेथी का रस अच्छी तरीके से अरंडी के तेल में उतर ना जाए उसके बाद आपको इसे च्छान करके किसी कांच के बोतल में भर कर रखना है प्रति दिन आपको थोड़ा सा गुनगुना करके साम के समय अपने लिंग पर लगा कर मसाज करें और आपको ध्यान रखें कि साथ दिनों तक आपका बीर ये ज़ड़ने ना पाए ना ही आप संब बाई